सब गाइस फिर से बार बहुत बहुत स्वागत है हमारा चैनल Stock Market Adda में। दोस्तों बात करने वाले हैं Edelweiss finance limited service financial financial service limited के बारे में। दोस्तों पूरा डिटेल्स में हम लोग इस शेयर को चर्चा करेंगे। सेवेंटी फाइव रुपीज़ में मिल रहा है, आज की डेट में साढ़े चार परसेंट की तेजी हम लोग को देखने के लिए मिल रहा है। क्या ये शेयर हंड्रेड तक जा सकता है शॉर्ट टर्म में? अगर यहाँ से शेयर जाता है तो आपको पच्चीस रुपया मिलेगा पर शेयर के पीछे। तो दोस्तों पूरा वीडियो को देखो, उसके बाद ही इस शेयर को अगर आप बाय करना चाहते हो तो कीजिए, ठीक है। पूरा डिटेल्स में एनालिसिस करेंगे। रिक्वेस्ट है दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखिए। फाइव डे में ये शेयर करीबन आठ परसेंट की रिटर्न दिया है। वन मंथ में छः परसेंट की, छः महीने में ये शेयर हंड्रेड तक गया था। आप देखोगे तो ये कौन सी महीना था, जून जुलाई महीने में हंड्रेड तक गया था। दो बार यहाँ पर देखिए टच किया है, लेकिन ऊपर नहीं जा पाया है, यानी ये इसका एक बड़ा रेजिस्टेंस है। अगर इसको क्रॉस करके ऊपर चला जाता है ब्रेकआउट करके तो ये शेयर और भी ऊपर जा सकता है। अगर हम लोग वन ईयर की चार्ट पैटर्न देखेंगे सोने हो रहा है। फाइव ईयर की चार्ट पैटर्न में दोस्तों ये शेयर 315 में मिल रहा था। कोविड के टाइम में ये शेयर आ गया था 34, लेकिन अभी 75 में मिल रहा है। क्या है फिर से बाउंस बैक कर सकता है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखोगे तो ये जो शेयर है इसका ऑल टाइम हाई वही 311 है। लिस्टिंग हुआ था 2007 में एक सौ सत्तालीस करके, उसके बाद भयंकर गिरावट हुआ 2008 में 29 तक आ गया था। लेकिन इस बीच अगर हम लोग रिटर्न देखेंगे कंपनी का तो यहाँ पर दोस्तों 1100-1200 परसेंट की कंपनी रिटर्न दिया है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। क्या है फिर से जा पाएगा ऊपर। चलिए डिटेल्स में चेक करते हैं। सबसे पहले तो हम लोग एनएसई का ऑफिशियल वेबसाइट में देखेंगे, मिलियंस में वॉल्यूम है और आज की डेट में 65% की माल उठाया गया है। 100 इसका हाई है, 56 इसका लो है। मैं आपको 100 का ही टारगेट दे रहा हूँ। कंपनी इंफॉर्मेशन पे क्लिक करेंगे तो डिविडेंड कंपनी दो बार दिया है, एक नब्बे पैसा अप्रैल में दिया था, अगस्त में एक दिया था 55 पैसा करके, और अक्टूबर महीने में फंड रेसिंग हुआ था। आप देखोगे तो कंपनी फंड रेसिंग भी किया था और रिजल्ट आया था, रिजल्ट ठीक ठाक था। प्रमोटर होल्डिंग देखेंगे, प्रमोटर होल्डिंग एक भी शेयर गिर भी नहीं है, जो कि एक अच्छा सिग्नल देता है। अगर हम लोग इस शेयर को देखेंगे, बीएसई एनएसई दोनों में कंपनी लिस्टिंग है। 6,790 करोड़ का मार्केट कैप कंपनी रखा है। करंट प्राइस के हिसाब से मार्केट कैप सही है, बुक वैल्यू 70 है, स्टॉक पी 10 है और दोस्तों डिविडेंड 2% की प्रोवाइड करता है। आरओसी यहाँ पर 10 है, आरओई यहाँ पर 4.18 परसेंटेज है, फेस वैल्यू 1 का है। पच्चीस हज़ार करोड़ का कर्जा है, लेकिन कंपनी का जो रिजर्व है वो है 6,530 करोड़ का। और दोस्तों आप देखोगे तो तीन हज़ार पाँच सौ चौरानवे करोड़ का फ्री कैश पड़ा है, छः हज़ार छः सौ उन्नीस का नेटवर्थ है। पर शेयर के पीछे कंपनी सात रुपये के करीब अर्न कर रहा है। फोर्टी फोर थाउजेंड करोड़ का एसेट है, यानी कंपनी का एसेट कर्जा से ज़्यादा है। डिविडेंड पे आउट फोर्टी एट परसेंटेज है। जो नेगेटिव बात है दोस्तों वो है कि कंपनी अभी आप देख सकते हो प्रॉफिट में नहीं चल रहा है। यहाँ पर थ्री ईयर में आप देख सकते हो माइनस थर्टी टू परसेंट की नेगेटिव प्रॉफिट में कंपनी चल रहा है। ये एक रिस्क वाला बात है, कर्जा है, कंपनी अभी प्रॉफिट में नहीं चल रहा है। ये दोस्तों फाइनेंस एंड इन्वेस्टमेंट में काम करता है, आठ नंबर पर आता है। दोस्तों क्वार्टरली कारोबार देखेंगे, एक हज़ार का एक्सपेंस हुआ था, अठारह सौ का सेल हुआ है। मैं राउंड आपको बता रहा हूँ। प्रॉफिट देखोगे अठारह करोड़ से बढ़कर फिफ्टी सेवन करोड़, यानी यहाँ पर प्रॉफिट हुआ है। ईयर ईयर वाइज चेक करेंगे, छः हज़ार का एक्सपेंस हुआ था, आठ हज़ार छः सौ इक्यानवे का सेल हुआ है। प्रॉफिट देखेंगे दो सौ पैंसठ करोड़ से छः सौ चौंतीस करोड़, यानी दोनों टाइम क्वार्टर और ईयर वाइज दोनों टाइम कंपनी को मुनाफा हुआ है। डिविडेंड पे आउट भी ग्रोथ हुआ है, एक सौ पच्चीस कंपाउंडिंग ग्रोथ है, चार परसेंट सी ए जी आर है, रिटर्न ऑन इक्विटी भी चार परसेंट है। अगर हम लोग कर्जा देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो फोर्टी एट थाउजेंड करोड़ का कर्जा था, उसको कम करके अभी पच्चीस हज़ार का कर्जा कर दिए हैं और एसेट में भी रिजर्व में भी ग्रो कर रहे हैं। और दोस्तों आप देखोगे तो एसेट भी ठीक ठाक है, सॉरी शेयर कैपिटल भी ठीक ठाक है। एसेट देखेंगे, एसेट में थोड़ा सा गिरावट है, नेट कैश फ्लो माइनस है। होल्डिंग देखेंगे तो प्रमोटर यहाँ पर रखे हैं कितना, थर्टी टू एफ आई वाले दोस्तों बाय कर रहे हैं, थर्टी वन रखे हैं। डी आई वाले थ्री परसेंट, पब्लिक की सत्ताईस, पब्लिक के पास सत्ताईस परसेंट, अदर्स जो है फोर पॉइंट सेवन नाइन परसेंट रखे हैं। तो दोस्तों सारा पैरामीटर आपको छानबीन करके दिखा दिया। लॉन्ग टर्म की नजरिया लेकर जाओगे, एफ आई वाले भी बाय कर रहे हैं, हंड्रेड का टारगेट है ए शेयर का। तो होप करता हूँ इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आएगी। पसंद आएगी दोस्तों प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं कोई नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।